नमस्कार हर खबर बिहार चार्खन में आपका स्वागत है मैं हूँ आपतिसाद फावन अथरपाथी रुख करेंगे प्रिदेश के तमाम बड़ी खबरों की ओर बीजेपी के दिगश नेता और बिहार के पूर्व उपमुख्यमंती सुशील कुमार मोदी का लंबे समय से बिमारी के बाद ने धन हो गया बता दे कि सुशील कुमार मोदी का पार्थिव शरीर अस्ती कलश भागलपुर लाया गया जहां भागलपुर के टाउन हॉल में बीजेपी के कारिकरताओं ने श्रद्धांजली सभा का योजन किया मैंश रधा अंजली सभा में भागलपुर के सभी बीज़ेपी नेता और कारिकरता उन्हें सुशील कुमार मोदी की तस्वीर पर पुश्प अर्पित कर उन्हें नमन किया अर्पित कर उन्हें सुशील कुमार मोदी जी जो विहार भाजपा के एक मजबूत अस्तम्ब थे हम लोगं के बीच वो नहीं रहे लोग जानते हैं कि केलास्पती मिस्रा जी के बाद अगर महरती जनता पार्टी को इस मुकाम तक लाने में चै effectiveness के बाद के मितास्थान है तो आगर्णी सुशील कुमार मोदी जी का है और सुचिल कुमार मोदी जी आईज के राजनीत में ऐसे ब्यक्तित उते कि राजनीतिक अनुशासन क्या है यह अगर सीखना है तो यह सुचिल कुमार मोदी जी को देख कर यह सीखा जा सकता है बहुत दिन से काम किया 74 के आंदोलन में भागलपूर में भी वो आते थे और उसी साकिल से चलते थे निरणजन जी के घर से हम लोग जाते थे और उन्होंने उसका नित्रित किया नबर में वो गिधायक बरे तब से उनका संबन भागलपूर से रहा है ऐसे करमठ निता को हमने प्रक्राइब को जराशा भी यह था नहीं वो कार्ज करता के यह मर मितने के तैयार रहते थे कोई कार्ज करता को कव किसी समय कोई जरुरत हो उनको कहने पर वो तुरत उसके लिए सामाधान दून ते लोकसभा चुनाफ को लेकर मुजफर पुर में लगातार नेताओं का दौरा शुरू है राजनीतिक पार्खी को और वोटर को एक जुट करने में चुटी हुई है इसको लेकर केंद्रि मंसी गिरी राज सिंग जिले के औराई इलाके का दौरा किया इस मौके पर और आई विधायक राम सुरत राय मौजूद रहे बतादे की गिरी राज सिंग ने अगामी पाँचवे चरण में मुजफर पुर्चुनाफ को लेकर लोगों से राश्ट के हित में भातिय जुनता पार्टी को बहु मूले वोट करने की अपील की साथ ही उन्होंने पूर्व उपमुखे मंत्री तेजस्वी यादव पर जम कर हमला बोला में जूच बोल करके अगर हिम्मत है तो पांच विवाग के मंत्री बताए कि कितनी नौक्रिया दी लोगसबा चुनाफ को लेकर सियासी हलचल तेज है चाचवर्णों के मत्दान के बाद पांचवे चरण के लिए चुनावी प्रचार प्रसायचारी है एक ओर एंडिये के ओर से बिहार में ताबर तोड रहलिया के जा रही है तो वहीं महागट बंधन के ओर से नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव ने चुनावी मोचा संभाला हुआ है तेजस्वी आदव एक के बाद एक बीजेपी पर लगातार हमला बोल रही है इस सब को लेकर गिरी राज सिंग ने बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा कि तेजस्वी आदव जूटों के सरदार हैं साथ ही उन्होंने तेजस्वी आदव के जॉब शो को लेकर कहा कि वो केवल जंगल राजशो और अपहरन शो कर सकते हैं ए वो टीटहियां था हुआ इससे अस्मान में देखता था तो कहता था मैं आस्मान का भाड ले रखा हूँ यही आरजडी के नेता टीटहियां की तरह जंता उन के साथ नहीं है उनके पास गड़िबों का साथ नहीं है हमारे नेता नरंदर मोदी और नितीज कुमार के कारण बिहार में सभी पिछरे इंक्लूडिंग कोईडी, कुर्मी, निशाद का बहुमत मिल रहा है और गड़ीबों का असिरबाद रुपी हो हो बोट मिल रहा साइलेंट जिसका पता लालू जी को भी नहीं है, पंचानवे का याद करता जेडियो के मुखे प्रवक्ता निरज कुमार ने लालू यादव पर जम करने शाना साथा उन्होंने कहा कि लालू बार बार समिधान और आरक्षन पर खत्रा बताते हैं लेकिन वास्तों में उनके परिशानी यही है कि इसी समिधान के तहट उन्हें जेल भेजा गया निरज कुमार ने आरोप लगाया कि लालू के पास पत्ना में 43 बीगा जमीन है जुसके कीमत 486 करोड रुपए है उन्होंने कहा कि 2024 में जदियू सरकार बनने पर इस जमीन पर को जब्द कर अनाथाले और विद्धराश्रम बनाये जाएगा पास आज के तिती में केवल पटना सहर में 43 बीगा बारह कट्था जमीन है 486 करोड का परतमान बिक्रे मुलिका है तो हम जानना चाहते हैं कि महागट बंदन के घटक डल पे जो नेता है उनके पास है इतनी संपत्ती तो ये संपत्ती को 24 में जब सरकार बनेगी संपत्ती को जब्त करेंगे और जब्त करके वहाँ आठाले बनाएंगे बिद्धा वस्ता आस्रम बनाएंगे और पारिवारी कारख्षन खतम करेंगे जनता ने तै कर लिया है कि अब परिवार की राजनीत नहीं होगी एक परिवार में बताएए बारा आदमी है अच्छे आदमी सक्रिय राजनीत में है जनाब सिद्धिकी साथ कहां बेटेंगे कहां बेटेंगे ग्यान की भूमी बोध गया में महा बोधी मंदर परिसर में एक व्रिक्ष के देख भाल व्याज्यानिक करते हैं इस व्रिक्ष का नाम बोधी है जिसके नीचे भगवान बुद्ध को ग्यान के प्राप्ति हुई थी यही वज़ा है कि देश विदेश से लाखों की संख्या में विदेशी परेटक शर्धालू यहां आते हैं और इस बोधी व्रिक्ष के नीचे बौध विक्षू और बौध शर्धालू सातना करते हैं महा बोधी व्रिक्ष एक एक पत्ता शर्धालू के लिए प्रसाथ के समान होता है और बोधिविक्ष की धार्मिक महात्व को देखते हुए BTMC इसका पूरा खयार रखता है वन अनुसंधान इंस्टिट्यूट से दोवय ज्यानिक सतन वर्दवाल और सैलेश पांडे बोध गया पहुँचकर बोधिविक्ष की स्वस्त की जांच की जा रही है सबर गया से है जहां बोधिविक्ष के नीचे देश विदेश से हजारों परेटक और शद्धालू आकर साधना करते हैं आपको बतादी कि यही विक्ष है जहां भगवान बुद्ध को ग्यान प्राप्त हुआ था जिसके बाद पेड़ का धार्मिक महात्व बढ़ गया है वक्त हो चलाए छोटे से ब्रेक का जल्द हाजरोंगे ब्रेक के बाद भारत को विश्म की तीस्वी सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति बनाएंगे यह है मोदी की गार्टी बेटा ना भिजली ना भीमा हम किसानों को तो धुखा ही मिला वोट के बत ले और पापा आपको बिच्वा लिए पर हमें तो मिला है मोदी बस एक वोट दिया था अपने हर्याणा में फसल का पैसा और किसान सम्मान निदी सीधा खाते में आ जाती है सबसे ज़्यादा फसलों पर मिलती है खाट बीच्वी कभी कभी नहीं होती सिर्फ तारीफ ही नहीं वोट भी दो बच्चो तभी तो आई दी मोदी सरकार कमल का बटन दबां भाजपा को जितां है माम है लुफ आगिन डाउनलोड आउनलोड हुआ नहीं पर तब तब मैं इडली बनाती हूँ हमने बनाया किट सी जारी रहेगी रष्टाचार के खिलाफ जीरो टॉलरंस की नीती ये है मोदी की गारंटी व्रेक के बाद आपका स्वागत है ख़वरों में आगे बढ़ेंगे धनबाद और बुकारों में पुलिस को बड़ी सफलता मिली है बतादे की नाके के दौरान एक वाहन से पांच लाग का कैश जब क्या गया है कार में सवार दो यूफकों से पूछताच की गई दोनों उत्तर प्रिदेश के रहने वाले हैं वही वाहन धनबाद से बुकारों की ओर जा रहा था आशंका जताई जा रही है कि ये रुपे चुनाफ को प्रभावित करने के लिए इस्तमार में लाए जा सकते थे बुकारों में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है आपको बता दे कि लोग सवार चुनाफ का बिगुल बच चुका है जिसकों लेकर पुलिस लगातार चेकिंग अभियान चला रही है इसी क्रम में पुलिस ने दो युफकों को गिरफतार किया है जो उनके पास से पांच लाग कैश बरामत किया गया है जानकारी के मताबिक दोनों युवक उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे तो वहीं पुलिस का कहना है कि ये सामगरी चुनाफ को एफेक्ट कर सकती थी खबर बेतिया से है जहां पेंडिंग रिजल्ट के बारे में जानकारी लेने गए अभाविप कारकरताओं पर टीपी वर्मा कॉलेज के प्रचारे भड़क उठे और अपशब्द भाषा का प्रयोग करते हुए प्रिंसिपल ने अभाविप कारकरताओं को कार्याले से बाह पर निकाल दिया बतादी कि इस घटना का एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है जुसके बाद विश्व विद्याले प्रशासन ने तुरित कारवाई करते हुए प्रिंसिपल को प्रिंसिपल पत से विमक्त कर दिया परश्रमी चंपारन जिला निर्वाचन पताधिकारी सेह जिला अधिकारी दिनेश कुमार राय के दिशा निर्देश के आलोक में समुचे परश्चिम चम्पारन जिले में स्वीप अंतरगत लागातार कई जगोपर मतदाता जाग रुकता कारिक्रम संचालित किया जा रहे हैं जागरुकता कायफ्रमों के माध्यम से मतदाताओं को 25 मई 2024 को अनिवारे रूप से मतदान करने के लिए जागरुक और प्रेरित किया जा रहा है तो वहीं जिला प्रशासन का उदेश है कि जिले के शत प्रतिशत मतदाता अपने मत का प्रयोग करें इसी कड़ी में पश्रिम चंपारन, लोकसभा, निर्वाचन, शेत्र, अंतरगत, चनपठिया प्रखन के चुहुडी, अवस्थित, संत आगनेस मध्य विद्याले में मतदाता जागरुकता कायफ्रम का भाव्यायोजन सपलता पूर्वक संपन हुआ इस कर्क्रम में संत आगनेस मध्य विद्याले, संत आगनेस उच विद्याले, संत लौरें स्कूल चुहुडी और कई लोग शामिल रहे मतदाताओं को अपील किया रहा है, उन्हें जागरु किया रहा है उन्हें बच्चों के माध्यम से, आपने देखा कि बच्चों ने रंगोली कारेक्राम हाथ में तप्या लिये हुए है, लुकरनाटा का उन्हें बहुती ब्यहतरीन परदर्सन किया है, इनकी सोच और इनकी वर्ड इक्तालिस के पारशद सीमा जा के आवास पर इनकम टैक्स की तीम पहुंची, वहीं सीमा जा के पती पूर पारशद विजय जाने इनकम टैक्स की तीम को देखकर दंग रह गए, बतादे कि इनकम टैक्स के अधिकारियों ने विजय जा से समपत्ती की जानकारी को ल पार्षत की तीम में रेड की, इस दौरान उन्होंने समपत्री की जानकारी को लेकर पारषड से पुछ दाच की है खबर मुझफर पूर से है जहाँ पारषड सीमा झाके घर पर इनकम टैक्स ने रेड डाली है इस दोरान उन्होंने संपत्ति की जानकारी को लेकर उनसे पूछता आज की मुझफरपुर में इंकम टैक्स की टीम ने बड़ी कारवाय की है इंकम टैक्स की टीम ने पारशत की घर पर चापा मारा है धनबाद लोगसवा शेत्र के बुकारो विधान सवा के दूंधी बाजार में विभेन दुकानों में विभेन पार्टियों के जंडे दुकानों और पोल में लगे हुए थे इसी को लेकर FST टीम ने कारवाय करते हुए सभी दलों के जंडे को उतारा बचादे की जंडे उतारने FST की टीम जब पहुंची तो BJP के कारकरताओं ने जम कर वहस बाजी भी की और जिला प्रशासन हाई हाई के नारे लगाए नवादा जिले के गाव में शरीर पर गंदा पानी गिरने को लेकर विवाद हो गया जुसमें देखते ही देखते मारपीर शुरू हो गई जिसमें पांच लोग दोनों तरफ से जखमी हुए हैं वही एक तरफ से चार लोग गंभी रूप से जखमी हैं जखमी हालत में घायलो को सरकारी एस्पताल में भरती कराए गया है जहां घायलो का इलाज जारी है किया किया कि खेड़ी गाले घान शुरू अ कर यह संदे के लिए पार के लेगा ने लांग का दिटांगे और्ये मां धिया कि यह खाट यहां पर आगे एंद मेरा शुरू और दो बेतिया में उत्तर वाहिनी चिमनी के पास से 6 महीने पहले ट्राक्टर चोरी किया गया था पुलिस ने वारदात में शामिल लुटेरो को गिरफदार कर लिया है स्ड़िपो विवेक दीप ने बताया कि अनुसंधान और तक्नीकी जाँच के क्रम में चनपटिया की थाना अध्यक्ष समराज सिंग को लुटेरो के हर सिद्धी में होने की सूचना मिली जिसके बाद पुलिस टीम का गठन कर चापे मारी की गई इस दौरान पुलिस ने शातर चोरो को गरफतार किया है इनकी निशान देही पर ही लूटे गए ट्राक्टर की बरामदगी और ट्राक्टर खरीदने वाले व्यक्ती कार्शिद रजा को पकड़ा गया कर दो कि तो हमारे जो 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 और जब कास राय का ट्रेक्टर जो यह जो कि लाल रेलड़ा मुंद्रा ट्रेक्टर नंबर अप्व बी आर्वाइस जीए घर शिक्स लिरो पाइट में यह कर चैपोलिया लॉरिया मुखमार्क बेलेवन चिन्नी है वहनी पे इसको भूड लू तो उसके बाद जो अधिस मान के करम में टेक्मिजाव इंपुट और जो इमान इंपुट है उसके अधार पे सब्सक्राइब जो मुख तेसमें जो सालिस करता था जिटु कुमा उसकी पहचान की गई और किशने ही साल नहीं 20 मारफ वही इसको जिल दो दिया लिए वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का जन्द हाजरोंगे ब्रेक के बाद किसानों को जारी रहेगी 6,000 रुपे की सम्मान निथी यह है बोदी की गारंटी हमारे जमाने में बेटी जन में तो मातम होता था पर हमारे समय तो हड़याना में बेटी बचाने वाला है उसे पढ़ाने वाला है उसकी दिन रात रक्षा करने वाला है और तो और उसका व्या करवाने वाला तक बैठा है नसीब आली हो सब, तुम्हें बोट के बदले मोधी मिला, तारीफ ही करती रहोगी, या जा कर बोट भी डालोगी मोधी को, जा रहे हैं दादी, जा रहे हैं, अरे, मुझे भी तो ले चल, चाल, कमल का बटन दबाए, भाज पागो जिताएं, हमने बनाया, किट से? ये है मोधी की गारेंटी, जा रहे हैं, जा रहे हैं, जा रहे हैं, जा रहे हैं, कि हमारा चुनाव लडने का एक ही मकसद है, गरीब तबके के लोगों तक सरकार की योजनाओं को पहुचाना जो आज तक नहीं हुआ, बहुत से गरीबों को ये भी नहीं पता है, कि सरकार किसकिस योजना के दहर गरीबों को लाप पहुचा रही है, और साथ उन्होंने कहा कि धनबाद जिले में एरपोर्ट और एक अच्छे स्पतार की सबसे ज़्यादा जरूरत है जिसके लिए मैं काफे चिंतित हूँ, ये समस्या को दूर करूँ ही पर यहीं कहना है कि जैसे हमारे अधरी जी ने कहां कि एक नए चेहरे को आने की जरूरत है, मैं इस अधार पे आज तक धनबाद जिले के अंदर या धनबाद समसद्य चेत्रेजिताइक मरता है, वहां मैं घर घर में जाती हो मैं तो यह डोज का काम है, तो कई बेवसाही मैं जहां पर मतलब उन्हें आत्म हत्या करते देखा, फासी लगाते देखा, तो जहर खाते देखा है, ऐसी जबन समस्यां उसे अंतर लगते, और जहां तक आज तक हमारे सांसत्त जो भी रहे हैं, अगर कोई लांचल के लिए या वोकारोश की प्लान के लिए कुछ करते है कारोश के लिए, तो शायद मुझे भाट जेंडर को युद में आने के जरूरत भी नहीं पड़ती है, चाहे हो महिना हों, चाहे हो पुर्ष हों, दोनों ही जब भी बने, अपने आपको पायदा लगाया, अपने आप सा बर्चत को बनाया, समाज को और यहां के बेरुजग करने में सफल ताहसिल की है, पुलिस ने अपरादी पर दो लाख का इनाम भी रखा था, गया पुलिस ने हजारी बाग में छिपए अपरादी को गरफतार किया है, स्सपी आशीश भारती ने प्रेस कॉन्फरेंस कर जानकारी देते हुए बताया कि हत्या लूर सहित कई संग इसके द्वारा कुख्याच अपराद कर्मी की गिरफतारी के लिए लगातार प्रेयास किया रहा है, इसी कम में जो गंभीर मामलों में शामिल अपराद करनी हैं और जो कई वरसों से पराद चल रहे हैं, उनकी गिरफतारी के लिए एक विशेश्टी मगठन भी किया गया है जिनका गाम में सानवाज खांगी, उन्त मुहमुद अली करें बश्याम में सामवारा करते हैं, शिचित तो नहीं है, उसको के रहे हैं, ऊचित तो नहीं है, अमर उसको कोन रोकने जायागा, उसको तो इस पर चान्मिन करना चाहिए प्लिस पर सब्सक्राइब पीछे पड़ा हुआ है इस पर ध्यान थोली न जायागा दीपनगर धाना शेत्र के सिपाह गाउं में बदमाशों ने एक युवक को गोली माटी युवक के दाहिने हाथ में गोली लगी है पीड़ित ने बताया कि चार बदमाश घर में घुसाए और मारपीट करने लगे विरोध करने पर बदमाश ने फाइरिंग की इस दौरान एक बदमाश ने उसे गोली मार दी जिससे वो जखमी हो गया घटना के बाद चार बदमाश फरार हो गए थाना द्यक्ष नारत मूनी सिंग ने बताया कि पुलिस मामली की चार्च में जुट गई है कि पूजा हुआ था अमर्दीप के हां तो वही परसादी खाने के लिए तो उधर से डिरेक्टी चार लड़का है और भीच के ले जाने लगा नहीं गए तो गोली चला दिया में लड़का उसी पाग के था से थोड़ा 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 पचाते चेरा से अकास था रंजी कि अवह एं तो बैठे हुए तो जाने तो वहले हैं तो वह चलेगा था चलो नहीं तो फिर घीच के लिए जाने लगा आमें लोगों नहीं गहें तो फूली चलाबी हैं वोने से चार गो आया है, वो उसके जिते का भकी जवा था, अकास्तानों उसका, बोला कि ये चार सेडा है, कॉलर पकड़के, बुड़ी भी बुड़ार लो, कुछों से क्या हुआ है बताओ, जे चले ना बोल रहा लिए, बोले बताइ मतना खोशी हुआ, तो उसके में मारू जे चले ना बताना है, तो गोई चार गो उसके पूछ रहते हैं, क्या बाताओ, पुलिस ने तीन यूफकों को गरफतार किया है, बतादे कि हत्यार को लहताराते हुए तीनों का फोटो वारल हुआ था, जिसके बाद पुलिस ने कारवाई की, और हत्यार के साथ तीन वक को न्याये खिरासत में भेश दिया है, फिलहाल के लिए बस इतना ही, जल्द हाजरों के नई अपडेट्स के साथ, नमस्कार